Hello friends, welcome to our YouTube channel computer study centre. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे व्यू टैब को। प्रीवियस वीडियो की अगर हम बात करें तो प्रीवियस वीडियो में हमने रिव्यू टैब को कंप्लीट कर लिया था। आज हम व्यू टैब्स के बारे में देखेंगे। आज हम स्टार्ट करेंगे व्यू टैब्स। एक बार रिव्यू टैब को मैं दिखा दूं तो यहाँ पे मैंने लास्ट टाइम में कंपेयर करना, दो फाइल के बीच में कैसे कंपेयर किया जाता है, उसको कैसे अंडरस्टैंड किया जाता है, उसके बारे में हमने समझाया है। और फिर हमने प्रोटेक्शन लगाना भी हमने बताया है कि अपने डॉक्यूमेंट पे कोई दूसरा कोई आके एडिटिंग ना करे, उसके लिए हम कैसे प्रोटेक्शन लगाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप हमारे सब्सक्राइबर फैमिली से हैं तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं व्यू टैब्स के फर्स्ट ऑप्शन से। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे है व्यू। व्यू का मतलब क्या होता है ये मैं आपको समझा दूं पहले। व्यू मीन्स होता है देखना। हम अपने डॉक्यूमेंट को किस तरीके से देख रहे हैं उसके बारे में हमें यहाँ पे बताना होता है। हमारा डॉक्यूमेंट का लुक कैसा है, बस यही है इसमें। ये पूरे टैब में जितने भी ऑप्शन है, हम अपने डॉक्यूमेंट को कितने तरीके से देख सकते हैं, सारा बस इन्हीं सबसे रिलेटेड टॉपिक है। ओके, तो यहाँ पे अगर टूल्स की बात करें कि हमारे पास व्यू यानी कि डॉक्यूमेंट को व्यू करने के लिए कितने टाइप्स हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास फाइव टाइप्स हैं। पहला है रीडिंग मोड, और जो डिफ़ॉल्ट होता है वो होता है Print Layout. उसके बाद है web layout, outline and draft. यहाँ पे हम पांच तरीके से अपने डॉक्यूमेंट को देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे सब सबसे पहले सिलेक्टेड जो है वो है Print Layout. Print Layout का मतलब होता है कि हमारा डॉक्यूमेंट प्रिंट होके कैसा दिखेगा उस स्ट्रक्चर में यहाँ पे क्या होगा कि हमारा डॉक्यूमेंट दिखाई देगा। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं तो ये हमारा डॉक्यूमेंट है और ये डॉक्यूमेंट हमारा जैसा यहाँ पे दिख रहा है प्रिंटिंग होने के बाद कुछ ऐसा ही दिखेगा। तो ऐसे व्यू को हम Print Layout व्यू कहते हैं, यानी कि प्रिंट होने वाले स्ट्रक्चर में व्यू होना। ओके, I hope कि ये क्लियर हो पा रहा होगा कि हमारा जब डॉक्यूमेंट प्रिंट होगा तो इसी पे एक पेज पे इतना ही जितना यहाँ पे लिखा हुआ है सेम इतना लाइन ही प्रिंट होने वाला है। तो ये प्रिंटिंग व्यू होता है। अगला जो ऑप्शन है वो है रीडिंग मोड, यानी कि हम अपने डॉक्यूमेंट को पढ़ने के रूप में रख देख सकते हैं। यहाँ पे सभी अक्षर बड़े-बड़े अक्षर में थोड़ा सा डिस्टेंस रखते हुए यहाँ पे ये जो मोड आपको दिखाई दे रहा है इस मोड को बोलते हैं रीडिंग मोड। इसमें सारे वर्ड जो है एक रीडेबिलिटी व्यू से आ चुके हैं कि इसको रीड करना थोड़ा आसान हो जाएगा, लेकिन थोड़ा देखने में अजीब सा लग रहा है, इसको भी हम सेटिंग कर सकते हैं। ओके, तो अभी हम इसको बैक करते हैं एस्केप बटन से। अगला जो टूल्स है web layout. Web layout का मतलब है कि web layout व्यू, यानी कि इंटरनेट की पेज की तरह हम अपने डॉक्यूमेंट को देखना चाहते हैं तो उसके लिए web layout व्यू होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पूरे के पूरे विड्थ यहाँ पे सेट हो चुका है।
ये हमारा यहाँ से लेकर के पूरा का पूरा ये फुल स्क्रीन में हो चुका है। फुल स्क्रीन मतलब फुल विड्थ में हो चुका है और ये इंटरनेट की पेज की तरह दिख रहा है। इसका यूज एक और काम में आता है, जैसे कि अगर हमने इंटरनेट से पेज को कोई डाउनलोड किया है, उस पेज को MS Word में हम ओपन करेंगे तो वो वेब लेआउट फॉर्मेट में ही सपोर्ट करेगा। ओके, अगला जो व्यू है वो है आउटलाइन व्यू। अगर हम आउटलाइन में करेंगे तो जितना भी हमने पैराग्राफ्स बनाए हैं उन सारे पैराग्राफ्स के पहले यहाँ पे बुलेट्स ऐड हो जाते हैं। एक ऐसा कह सकते हैं कि एक आउटलाइन, एक ग्रुपिंग करने के लिए इसका यूज किया जाता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ सेंटेंस लिख रहा हूँ अलग से, जैसे कि मान लो कि हम स्टूडेंट का लिस्ट बना रहे हैं, स्टूडेंट। अब स्टूडेंट के अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, बॉयज आ सकते हैं, गर्ल्स आ सकते हैं, है ना। तो हमने स्टूडेंट लिख दिया, स्टूडेंट के बाद हमने क्या कर दिया, बॉय, ठीक है। और फिर बॉय के अंदर हम कोई लिस्ट बना रहे हैं, जैसे कि हमारा हो गया आ, राम, मोहन, रोहन, रोहित, अमित। हमने फाइव बॉयज़ के नाम लिख लिए, ये बॉयज़ के लिस्ट बन गए। अब मैं गर्ल्स का लिस्ट बनाने वाला हूँ, तो अभी आउटलाइन हमारा आगे है तो हम इसको लेफ्ट साइड करने के लिए शिफ्ट टैब का यूज करेंगे। फिर हमने लिखा गर्ल्स, फिर हमने टैब किया, टैब करने के बाद गर्ल्स के नाम लिख लेते हैं, सीता, गीता, सोनाली, अंजलि, ठीक है। ये हमने कुछ नाम लिख लिया, प्रिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक आउटलाइन की तरह दिख रहा है। जैसे कि हम स्टूडेंट पे डबल क्लिक करेंगे प्लस पे, तो यहाँ पे सभी क्या हो चुके हैं, हाइड हो चुके हैं, बट ये डिलीट नहीं हुए। ये एक आउटलाइन का मतलब यही होता है कि इसमें ग्रुप बना देना, बॉयज़ के अलग ग्रुप बना देना, गर्ल्स का अलग ग्रुप बना देना, ये आउटलाइन हो चुके हैं। अब स्टूडेंट में मुझे दो दिख रहे हैं, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों एक लेवल पे है, बॉयज़ एंड गर्ल्स। तो इसके अंदर भी अगर हमने फर्दर देखना है तो हम इस प्लस पर डबल क्लिक करेंगे तो इसका लिस्ट ओपन हो जाएगा। ओके, आई होप कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज इस वीडियो को एक बार रिपीट करके जरूर देखें। ओके, तो अब हम यहाँ पे ये लिस्ट हमने बनाया था, चलिए अच्छी बात है। अब हम नेक्स्ट व्यू को देखते हैं। व्यू टैब में हमारे पास जो अगला व्यू है वो है ड्राफ्ट। ड्राफ्ट कहने का मतलब ये होता है कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट को लाइट वेट बनाना। लाइट वेट मीन्स कि जो अननेसेसरी चीज़ें होते हैं उनको डिलीट कर दो, उनको रिमूव कर दो। जब हम अपने डॉक्यूमेंट को कहीं दूसरे जगह भेजते हैं, यानी कि नेटवर्क में हम कहीं भेज रहे होते हैं, तो उस टाइम पे हमें अपने फाइल को हल्का फाइल, लाइट वेट फाइल बनाना होता है, ताकि भेजने में एमबी कम खर्च हो, वहाँ पे प्रॉपर तरीके से डिलीवर हो, व्हाटएवर जो भी हम यहाँ पे करना चाहते हैं। तो जैसे हम अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पे एक फॉर्मेटिंग लुक दे देते हैं, जो कि अननेसेसरी फॉर्मेटिंग है। जैसे कि यहाँ पे हमने बॉर्डर दे दिया, पेज कलर कर दिया। अब इसको हम लेके चलते हैं ड्राफ्ट व्यू में। ओके, तो जैसे हम ड्राफ्ट व्यू में क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी हमने कलर किया था, फॉर्मेटिंग किया था, वो सभी कुछ यहाँ से रिमूव हो चुका है। तो ड्राफ्ट में ये होता है कि इसका जो अननेसेसरी फॉर्मेटिंग होता है वो रिमूव कर देगा। लेकिन यहाँ पे अभी आप देखेंगे कि ये टेक्स्ट का जो कलरिंग है ये डिलीट नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि ये अननेसेसरी नहीं है, टेक्स्ट पे कोई भी इफेक्ट है तो उसको ये चेंज नहीं करेगा। लेकिन पेज कलर अननेसेसरी चीज़ है, मतलब वो ज़रूरत का नहीं है, रिक्वायरलेस है, तो उसको ये डिलीट कर देगा। ओके, अगर मैं फिर से Print Layout व्यू में आऊँ तो यहाँ पे मुझे फिर से कलर आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, आई होप कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा कि MS Word के जो व्यू टूल्स होते हैं, व्यू करने के जो टाइप्स होते हैं वो फाइव होते हैं। पहला print layout, printing structure, web layout, web यानी कि वेबसाइट के स्ट्रक्चर में, आउटलाइन यानी कि ग्रुपिंग करने के लिए, और ड्राफ्ट यानी कि लाइट वेट फाइल बनाने के लिए हम इनका यूज़ करते हैं। आई होप कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा। इसके बाद एक और है जो कि खास है, पेज मूवमेंट। पेज मूवमेंट का मतलब क्या है कि अभी वर्टिकली है, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, इस तरह से पेज बना हुआ है। अगर हम साइड बाय साइड देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसका नेक्स्ट ऑप्शन है, यहाँ पे इसकी मैं बात कर रहा हूँ। वर्टिकल का मतलब है कि एक पेज ऊपर है, इसके बाद दूसरा पेज, तीसरा पेज, चौथा पेज। जैसे कि ये हमारा पहला पेज हो गया, ये दूसरा पेज हो गया, ये तीसरा पेज हो गया। तो इस तरह के अगर है तो इसको हम वर्टिकल बोलेंगे। साइड बाय साइड कहने का मतलब कि ये पहला पेज हो गया तो उसके साइड में दूसरा पेज, तीसरा पेज, चौथा पेज, इस तरह से ये साइड बाय साइड पेज को बनाएगा। ओके, आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा आपको। तो आगे हम नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे जो अगला हमारे पास ऑप्शन है ये है व्यू करने के लिए कि हम अपने डॉक्यूमेंट में रूलर, ग्रिड लाइन और नेविगेशन इनको देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हैं। अगर हम अपने डॉक्यूमेंट में देखना चाहते हैं तो इसको चेक कर देंगे, अगर नहीं देखना चाहते हैं तो अनचेक कर देंगे। जैसे कि ग्रिड लाइन अभी अनचेक है, नेविगेशन पैनल अनचेक है, तो इनको अगर हम अपने डॉक्यूमेंट में देखना चाहते हैं तो इनको फिर से चेकआउट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे डॉक्यूमेंट में एक ग्राफ बन के दिख रहा है। अभी मैं कलर को रिमूव कर देता हूँ ताकि आपको स्पष्ट समझ आए। ठीक है, यहाँ पे अभी आप देखेंगे कि हमारे डॉक्यूमेंट में एक ग्राफ टाइप का बन चुका है और ये ग्राफ ये बताता है कि हमारा वर्किंग एरिया कितना है, हमारा जो कंटेंट लिखने का जो एरिया है वो कितना है। ओके, अगला है नेविगेशन पैनल। नेविगेशन पैनल यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि ये पेज के लिए है, page number one, page number two, यहाँ से हम नेविगेट कर सकते हैं। या फिर हेडिंग है तो हेडिंग के लिए हम यहाँ पे आगे पीछे मूव कर सकते हैं, बॉयज गर्ल्स। ठीक है, तो ये हमने कर लिया। आई होप कि यहाँ तक आपको क्लियर हो पा रहा होगा। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने सीखा अपने डॉक्यूमेंट को व्यू कैसे करेंगे और इसको हम एक पेज के बाद दूसरा पेज हम कैसे दिखा सकते हैं, ओके। और अपने डॉक्यूमेंट में रूलर, नेविगेशन बार और ग्रिड लाइन को कैसे ऐड कर सकते हैं और कैसे रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे एक बहुत ही खास इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि है इम्प्रेसिव रीडर। ये हमारे डॉक्यूमेंट को रीड करने के लिए यूज़ किया जाता है और ये हमारा जो ये हमने रिव्यू टैब में भी देखा था, लेकिन हम इसको नेक्स्ट वीडियो में सेपरेटली देखेंगे क्योंकि इसमें बहुत ही डिटेल है, इसलिए नेक्स्ट वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला है। नेक्स्ट वाला वीडियो जरूर देखें और ये वीडियो आपका पसंद आया है तो इस वीडियो को एक लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thanks for watching this video.